Bahria Town में बेहतरीन कमर्शियल इन्वेस्टमेंट जानने के लिए देखिए ये वीडियो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to Bahria insights. आज हम मौजूद हैं अपने एक वेल रेप्यूटेड रियल एस्टेट के एक्सपर्ट मिस्टर दानिश के साथ। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर दानिश, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक।
जी सर, तो सबसे पहले हम बात करेंगे ए क्यू सुपरमार्केट के बिल्डर्स के हवाले से। तो मिस्टर दानिश, आप हमें ये बताइए, क्या उनके बिल्डर्स के क्या कोई पास्ट सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स भी रह चुके हैं इस हवाले से?
देखिए, ए क्यू सुपर मार्केट एक very well known builder Abul Qasim वालों का है, जो पिछले बाईस साल से बहरिया टाउन के साथ हैं।
हाँ,
इन लोगों ने पिछले बारह साल से बहरिया टाउन कराची में हैं और अब तक इन्होंने कराची में ये इनका पांचवा प्रोजेक्ट है। इनके अगर पहले कुछ प्रोजेक्ट्स के नाम लूँ तो अब्दुल समद ट्रेड सेंटर है, अब्दुल समद बिजनेस सेंटर है, ये इनका चौथा प्रोजेक्ट है और अभी तक इनके करंटली टोटल पांच प्रोजेक्ट्स ऑन ग्राउंड हैं, चल रहे हैं, जिसमें सबसे पहले इनका अबुल अब्दुल समद ट्रेड सेंटर है, अब्दुल समद बिजनेस सेंटर है और abul qasim mall and residency है।
ठीक है।
ये इनका चौथा प्रोजेक्ट था abul qasim supermarket, और उसी के बाद इन्होंने एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था ऑफिसेज के लिए।
अच्छा, माशाल्लाह से, मतलब इनके जो बिल्डर्स है वो ऑलरेडी अपनी एक रेपुटेशन क्रिएट कर चुके हैं मार्केट में, ये तो बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल।
आ, अच्छा, दूसरी बात मैं आपसे करूँगी जो बहुत ही अहम बात है लोकेशन के हवाले से, जैसे कि कमर्शियल प्रोजेक्ट है तो क्या इसकी लोकेशन एक कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से आइडियल रहेगी?
एक इन्वेस्टर या एक बिजनेसमैन जब भी अपनी कोई शॉप या इन्वेस्टिंग करने का सोचता है तो लोकेशन एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसको वो ज़्यादा फोकस करता है। वजह यह है कि अगर आपकी दुकान जितनी भी अच्छी बना लें लेकिन लोकेशन अच्छी ना हो तो आपका बिजनेस चांस पर होता है कि चले या नहीं चले। ये वहाँ के A Q super market main entrance से सिर्फ दो किलोमीटर के फासले पर है और इम्तियाज़ सुपर मार्केट के बिल्कुल आ, सामने बनी हुई है। इसकी लोकेशन बहुत ही अच्छी है। ये वजह यह है कि इसके बिल्कुल सामने अगर देखा जाए तो थीम पार्क बना हुआ है, पीछे सारे इनके बहरिया के अपार्टमेंट्स हैं, लेफ्ट हैंड साइड पर फार्म हाउसेज हैं, राइट हैंड साइड पर इनका पी एस ओ का पंप और जू आता है। तो जो भी ये फुली क्राउडेड एरिया में बन रहा है, तो जो भी यहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है या बिजनेस करता है तो उसको बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलेगा।
अच्छा मिस्टर दानिश, आपने एक बात का जिक्र किया कि ये इम्तियाज़ मार्केट के अपोजिट पे, तो आपको नहीं लगता कि इम्तियाज़ खुद ही एक ब्रांड है तो ये कोई टफ कंपटीशन नहीं हो गया, क्योंकि वो भी कमर्शियल है ये भी कमर्शियल? इस बारे में आप क्या कहते हैं?
देखिए, अगर आप इस तरह की बात करें तो सदर जो हमारी मेन मार्केट है, जूड़िया बाज़ार हो गई, शेरशाह हो गई, तो एक ही तरह के तकरीबन पाँच पाँच छः छः ब्रांड्स एक ही लाइन में बैठे हुए होते हैं, लेकिन आपका बिजनेस वहीं चलता है जहाँ पे एक पूरी मार्केट बैठी हुई होती है। कोई भी बंदा वहाँ पे नहीं आना चाहता जहाँ पे सिर्फ एक या दो दुकानें चाहिए होती हैं, क्योंकि लोगों को वैरायटी चाहिए। लोग चाहते हैं कि कम से कम आठ से दस दुकानें देखें। स्पेशली अगर हमारे लेडीज़ की बात करें तो वो कभी ऐसी जगह पे नहीं जाएंगी जहाँ पे सिर्फ एक या दो दुकानें होंगी, वो हमेशा ऐसी जगह फोकस करती हैं जहाँ पे पूरी मार्केट बनी हो। तो ये तो एक अच्छी बात है कि वहाँ पे एक इम्तियाज़ सुपर मार्केट भी है और उनको एक अच्छा कंपटीशन मिलेगा।
अच्छा मिस्टर दानिश, मैं आप ही की बात को कंटिन्यू करते चलूँगी। जैसा कि आपने कराची शहर के कुछ शॉप्स का जिक्र किया, वहाँ के एरियाज़ के बारे में, तो अगर मैं अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हूँ, ऐसे क्लाइंट पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सोचूं, तो मैं वो मतलब अ, कराची वो शहर वहाँ पे छोड़कर मैं बहरिया की तरफ अपनी इन्वेस्टमेंट क्यों करूँ? मतलब मुझे क्या बेनिफिट है कि मैं ए क्यू की तरफ आऊँ, ऐसी क्या ख़ास बात?
अगर मैं सिटी के अंदर की बात करूं तो सिटी के अंदर तकरीबन सारी चीज़ें ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं। अब वहाँ पे एक फर्दर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एक तो सबसे ज़्यादा वो आपको बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। कम से कम भी अगर आप कोई शॉप लेते हैं वो आपको कैश पे मिलेगी, कोई भी चीज़ आपको इंस्टॉलमेंट पे नहीं मिलेगी।
हम्म।
और आपको कम से कम अगर स्टार्ट होता है तो करोड़ों पे बात जाती है, अब लाखों पे भी नहीं जाती। बहरिया टाउन एक चढ़ती हुई मार्केट है, वहाँ का अगर आप स्ट्रक्चर देखते हैं तो वहाँ पे आपको अभी तक कमर्शियल इतना ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ है, लेकिन आइंदा के दो से तीन साल के अंदर डेवलप हो रहा है। तो आप एक ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट अगर करते हैं जहाँ पे आपको पता है कि मुझे वहाँ पे एक अच्छा रिटर्न मिलेगा, प्लस आपकी जो इन्वेस्टमेंट है, आप एक जगह अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं सिटी के अंदर, जो आपको कम से कम जो शॉप मिलती है वो आपको एक से डेढ़ करोड़ रुपए की मिलती है एक अच्छी जगह पे, कम से कम की बात कर रहा हूँ। और अगर आपको एक मैं एक ही सुपर मार्केट की बात करूँ जहाँ पे आपको तीन साल के पेमेंट प्लान पे आपकी जो शॉप स्टार्ट हो रही है वो स्टार्ट हो रही है सिर्फ चौबीस से पच्चीस लाख रुपए की, जो सिर्फ तीन साल के बाद आपको तकरीबन पचास साठ लाख रुपए तक की उसकी वर्थ है जहाँ तक वो जाएगी। तो ऑफ कोर्स आप बहरिया एक अच्छी मार्केट है आने वाले दिनों के लिए।
अच्छा, मतलब कि जो इसकी पास्ट में जो मतलब जब ये लॉन्च हुआ था उसकी तब की वैल्यू, प्रेजेंट की वैल्यू, फिर आप फ्यूचर इस चीज़ का कंपैरिजन करें तो मतलब इसकी मार्केट वैल्यू भी अच्छी खासी है।
देखें, दो हज़ार तेरह में ये बहरिया टाउन लॉन्च हुआ था, तो इनके प्लॉट्स जो स्टार्ट हुए थे वो दस बारह लाख से स्टार्ट हुए थे। आज वही प्लॉट आपको सिर्फ सात आठ साल के बाद सत्तर लाख अस्सी लाख, जो एरियाज बेंगलोर बन चुके हैं वो तकरीबन एक करोड़ बीस तीस लाख रुपए तक के मिल रहे हैं। तो ये तो आप खुद ही आप इस बात से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिर्फ इतने से अरसे में अगर आपकी मार्केट वैल्यू इतनी बढ़ गई है तो आगे वाले दिनों में स्पेशली कमर्शियल जो रेसिडेंशियल से तीन गुना ज़्यादा आपको देकर जाता है, उसकी वैल्यू तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है।
हम्म। अच्छा मिस्टर दानिश, यहाँ के जो अ, जितने भी ए क्यू सुपर मार्केट में टोटल शॉप्स हैं, तो अब तक जि- कितनी सेल आउट हो चुकी हैं, लोगों का क्या रिस्पॉन्स रहा है अब तक का?
देखिए, अगर मैं बात करूं, इसको लॉन्च हुआ था ये जुलाई में, और अभी तक इस सिर्फ दो से तीन महीने के अंदर इनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको नहीं पता, यह है लोअर ग्राउंड, ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर का प्रोजेक्ट है।
हम्म।
फर्स्ट फ्लोर पूरा का पूरा सोल्ड आउट हो चुका है। जब इनका रेट स्टार्ट हुआ था वो पंद्रह हज़ार पर स्क्वायर फुट से स्टार्ट हुआ था, आज सिर्फ तीन साढ़े तीन महीने के बाद उसका रेट है बीस हज़ार पर स्क्वायर फुट, यानी पाँच हज़ार पर स्क्वायर फुट इसका रेट बढ़ चुका है। अच्छा, उसके बाद अगर मैं बात करूं ग्राउंड फ्लोर की और लोअर ग्राउंड की, तो लोअर ग्राउंड पे नब्बे परसेंट शॉप सोल्ड आउट हो चुकी हैं। ग्राउंड फ्लोर की तकरीबन eighty to eighty five percent sold out हो चुकी हैं। तो सिर्फ तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर अंदर इनका तकरीबन नाइन्टी परसेंट माल बिक चुका है। आप इसी बात से अंदाज़ा लगाएं कि कोई भी कमर्शियल आपको तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर पाँच हज़ार पर स्क्वायर फुट का बेनिफिट नहीं देता, और ये तो सिर्फ स्टार्टिंग है। अभी जो इनकी डिगिंग है वो दिसंबर में स्टार्ट हो रही है। उस वक्त भी हमें बहुत ज़्यादा बिल्डर की तरफ से एक अच्छा रिस्पांस शायद मिले कि वो रेट दोबारा से रिवाइज़ करेगा, और जो हमारे करंट इन्वेस्टर हैं जो इस शॉप को लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं उनको भी एक अच्छा बेनिफिट मिलेगा।
अच्छा मिस्टर दानिश, अपने आखिरी सवाल से हम इस शो को एंड करते हैं। आप इंस्टॉलमेंट के हवाले से भी हमें ज़रा थोड़ा सा गाइड करते हैं।
अच्छा, अभी अगर ये तीन साल का इंस्टॉलमेंट प्लान है और इसकी जो पोजीशन है वो अक्टूबर दो हज़ार तेईस में मिलेगी। आपको साल में सिर्फ दो दफ़ा इसकी इंस्टॉलमेंट पे करनी होगी, अप्रैल और अक्टूबर में।
हम्म।
तो आप लोगों के लिए लोगों के लिए भी इजी है कि वो आराम से इंस्टॉलमेंट इसकी पे कर सकते हैं और बहुत ही मुनासिब रेट पे।
बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर दानिश, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया और अपनी कीमती राय से हमें आगाह किया। तो नाज़रीन, हमारे जो redbox के रियल एस्टेट एक्सपर्ट्स हैं माशाल्लाह से काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं, तो ये आप ही के गाइडलाइन के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। तो आप बिला झिझक हमसे किसी भी टाइम राब्ता कर सकते हैं। मज़ीद हम जानेंगे redbox के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।